हाय फ्रेंड, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं लाई हूँ आपके लिए एकदम डिफरेंट रेसिपी, बहुत ही आसान और बहुत ज़्यादा हेल्दी रेसिपी। यहाँ पे मैं लाई हूँ मखाने और कैरेट की रेसिपी जो आपने पहले कभी देखी नहीं होगी। अगर वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आया तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए और Subscribe के बाजू में जो बेल आइकॉन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम कैरेट लिए थे, उन्हें अच्छी तरीके से धो के मैंने कट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे कैरेट को ग्रेट भी कर सकते हो, जैसे गाजर का हलवे के लिए हम करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिए है मखाने, मैंने 150 ग्राम मखाने लिए हैं। उन्हें अच्छी तरीके से मैं रोस्ट कर लूँगी बिना ऑयल के, बिना घी के। आपको ऐसे ही यहाँ पे मखाने को रोस्ट कर लेना है ताकि मखाने थोड़े से क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मखाने हमारे रोस्ट हो चुके हैं। इन्हें मैं अलग प्लेट में रख लेती हूँ ठंडे होने के लिए। और यहाँ पे मैं ले लूँगी एक कढ़ाई, उसमें मैं ऐड करूँगी दूध। 500 सौ एम एल के करीब मैंने यहाँ पे दूध ऐड किया है, वो भी फुल फैट क्रीम यहाँ पे। आप चाहे तो टोन मिल्क भी इसमें यूज़ कर सकते हो। जब दूध में एक उबाल आ जाए तब आपको यहाँ पे कैरेट को ऐड करना है। यहाँ पे आप कैरेट को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हो, जैसे गाजर के हलवे के लिए हम करते हैं, वो बहुत आसान तरीके से पक भी जाएगा। तो यहाँ पे हमें अच्छी तरीके से इसे पकाना है जब तक कि हमारा कैरेट सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने मखाने को ऐसे ही तोड़ लिया था हाथों से। यहाँ पे मखाने को हमें सिर्फ हाथों से तोड़ना है, इसे हमें ग्राइंड वगैरह बिल्कुल नहीं करना है। और मैंने यहाँ पे 10 से 12 बादाम को चॉप कर लिया था। आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है आप उसे ऐड कर सकते हो ये रेसिपी में। तो यहाँ पे आपको चलाते हुए कैरेट को अच्छी तरीके से सॉफ्ट कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे अच्छी तरीके से बॉईल आ चुका है और कैरेट भी हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। मुझे और थोड़े से सॉफ्ट करने हैं। ऐसे आपको यहाँ पे स्पैचुला से दबा के आप देख सकते हो कैरेट पूरी तरीके से जब सॉफ्ट हो जाए तो उसके बाद हमें ऐड करना है यहाँ पे कटे हुए बादाम। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के करीब शुगर। आप यहाँ पे बूरा चीनी भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के करीब मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर को आपको धीरे धीरे ऐड करना है ताकि उसके लम्ब्स ना बन सके। ये देखिए फिर ऐसे ही आपको मिल्क पाउडर ऐड करना है।
इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये रेसिपी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमारे कैरेट अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये वाले स्टेज पे आपको एक मैशर लेके या हैंड ब्लेंडर लेके यहाँ पे अच्छी तरीके से इन्हें मैश कर लेना है। यहाँ पे आप हैंड ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छी तरीके से मैश हो जाते हैं यहाँ पे कैरेट। अगर आपको मैश नहीं करना है तो यहाँ पे आप ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हो। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमारे कैरेट अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं, हमें इतना ही मैश करना है। तो मैं यहाँ पे ये वाले स्टेज पे ऐड कर दूँगी मखाने जो मैंने रोस्ट किए थे। आपको मखाने लास्ट में ऐड करने हैं क्योंकि मखाने बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो मखाने ऐड करने के बाद आपको सिर्फ दो से तीन मिनट ही आपको पकाना है फास्ट फ्लेम पे, ताकि जो एक्स्ट्रा मिल्क है वो अच्छी तरीके से सूख जाए। ये देखिए हमारे यहाँ पे रेसिपी कंप्लीट हो चुकी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। मैंने यहाँ पे घी वगैरह का भी यूज़ नहीं किया है। तो ये रेसिपी बहुत ज़्यादा हेल्दी है। आप शुगर की जगह पे लास्ट में गुड़ भी ऐड कर सकते हो इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए। ये देखिए हमारी रेसिपी यहाँ पे बन चुकी है। तो चलिए इसे मैं सर्व करती हूँ। इसे आप कटे हुए बादाम के साथ या आप इसे पिस्ते के साथ भी सर्व कर सकते हो। इन सर्दियों में ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि सर्दियों में कैरेट बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। इसमें मैंने मखाने भी यूज़ किए जो बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। ये रेसिपी बच्चों से लेके बूढ़ों तक बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe ज़रूर कीजिए। मैं लाती रहती हूँ आपके लिए ऐसी ही अच्छी अच्छी कुकिंग की वीडियोस और होम की वीडियोस। तो प्लीज़ जो बेल आइकॉन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और सबसे पहले मेरी रेसिपीज़ की वीडियो या होम की वीडियोस आप देख सको। तो चलिए मिलती हूँ आपसे ऐसे ही।